Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logic Pathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे इलेवेंथ और twelfth June two thousand twenty three के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, डायरेक्टली शुरू करते हैं इस इंपॉर्टेंट क्लास को हम अपने मोटिवेशन कोड से। किसी भी लक्ष्य को हासिल करने के लिए काम करना शुरू कर दो, उसके लिए हिम्मत अपने आप ही आ जाएगी। क्योंकि जब आप किसी काम को शुरू नहीं करेंगे तब तक आप उससे घबराएंगे, लेकिन अगर आपने एक बार उस काम को शुरू कर दिया तो वो काम करने की हिम्मत आपके अंदर खुद आ जाएगी और आपको वो काम बहुत ही आसान लगने लगेगा। इसलिए कभी भी काम से पहले ना घबराएं, उसे शुरू कर दें और अपने आप आप देखेंगे कि आप उसे कंप्लीट भी कर सकेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इम्पॉर्टेंट डे से। आज ट्वेल्थ ऑफ जून है, एक इम्पॉर्टेंट डे मनाया जाता है जो कि है World Day Against Child Labour. So ये दिन कब मनाते हैं? बारह जून को। इसका उद्देश्य यह है कि जो चाइल्ड लेबर है उसके बारे में लोगों को अवेयर करना और इसे समाप्त करने का, यानी उसे एंड करने का संकल्प लेना कि चाइल्ड लेबर को क्या किया जाएगा, एंड किया जाएगा। इस दिन की शुरुआत दो हज़ार दो में हुई थी। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने इस दिन की शुरुआत की थी और इस दिन का स्लोगन क्या है? Social justice for all and child labour. तो ये रहा इसका स्लोगन, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट डे है, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। Which airport has introduced a new facility Digi Yatra has been introduced to make travel easier? तो यात्रा को आसान बनाने के लिए एक नई सुविधा डिजी यात्रा को किसने शुरू किया है? तो इस फैसिलिटी को शुरू किया है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि दिल्ली में है, उनके द्वारा डिजी यात्रा फैसिलिटी को शुरू किया गया। डिजी यात्रा अलाउ करेगा पैसेंजर्स को to enjoy the benefits without having to download the mobile application. तो आपको मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं होगी, उसके बिना ही आपको यहाँ इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। पैसेंजर जो है इस फैसिलिटी को यूज़ करके अपना बोर्डिंग पास स्कैन कर सकते हैं and face along with presenting identification proof to security staff deployed near the registration desk. तो काफ़ी ज़्यादा पैसेंजर्स को देखिए ईजी हो जाएगा, क्योंकि ट्रैवल से पहले जो काफ़ी चीज़ें देखी होती हैं जो आइडेंटिफाई करना होता है या आइडेंटिफिकेशन होती है, है ना, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे इसके थ्रू काफ़ी जल्दी हो जाएगी, बहुत ईजी तरीके से, उनको ज़्यादा लंबी लाइंस में नहीं लगना होगा। अगला question, who has chaired the sixth mission steering group meeting of the National Technical Textile Mission in New Delhi? तो नई दिल्ली में राष्ट्रीय तकनीकी कपड़ा मिशन की जो छठी मिशन संचालन समूह की बैठक है, इसकी अध्यक्षता किसने की? तो इस बैठक की अध्यक्षता की है पीयूष गोयल ने। पीयूष गोयल जो है टेक्सटाइल मिनिस्ट्री इनके पास में है फ्रेंड्स, और उनके द्वारा इस मीटिंग की अध्यक्षता की गई। इसका उद्देश्य था कि इंडिया में जो टेक्निकल टेक्सटाइल है उसमें रिसर्च और इनोवेशन में और भी उसको आगे बढ़ाना, तो यही उद्देश्य से इस मीटिंग का आयोजन किया गया।
बात करें पीयूष गोयल से रिलेटेड और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ की, तो देखिए पीयूष गोयल ने अभी नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल की मीटिंग हुई थी न्यू दिल्ली में, इस मीटिंग को की भी अध्यक्षता की। इसके अलावा न्यू दिल्ली में सेशन हुआ था, सेशन ऑफ मेस्मराइज, इसे इनॉग्रेट किया पीयूष गोयल ने। पीयूष गोयल ने जो है एड्रेस किया था millet smart nutritive food summit, और ये समिट कहाँ पे हुआ था फ्रेंड्स? न्यू दिल्ली में। पीयूष गोयल ने ऑल्सो देखिए जो वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ अकाउंटेंट्स जो ये ट्वेंटी फर्स्ट इसका सेशन हुआ था, इसको एड्रेस किया था पीयूष गोयल ने, और ये सेशन कहाँ पे हुआ था? मुंबई में हुआ था। ऑल्सो पीयूष गोयल ने बेल्जियम में मैंगो फेस्टिवल को इनॉग्रेट किया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ याद रखेंगे फ्रेंड्स, और कोशिश मैं करूँगी कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको हर एक क्वेश्चन से कुछ ना कुछ रिवाइज भी कराऊँ। अगला क्वेश्चन देखिए, who has recently launch an online dig dredging monitoring system, जिसको नाम दिया है सागर समृद्धि। तो ये एक ऑनलाइन ड्रेजिंग निगरानी प्रणाली है सागर समृद्धि, इसे लॉन्च किया है सर्वानंदा सोनोवाल ने। इनके पास इनके पास पोर्ट शिपिंग वाटरवेज मिनिस्ट्री है सर्वानंदा सोनोवाल, इन्होंने ही इस पोर्टल को लॉन्च किया है। सागर समृद्धि जो सिस्टम है देखिए इसका क्या उद्देश्य है, तो ये डेली और मंथली प्रोग्रेस को जो है वो विजुलाइज मतलब उसको मॉनिटर करेगा और जो भी डेटा होगा उसको ट्रैक करने का भी ये काम करेगा। बात करें सर्वानंदा सोनोवाल जी से तो रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ की, तो इंडिया का जो पहला इंटरनेशनल क्रूज वेसल जो कि कहाँ से कहाँ तक चला था, चेन्नई से श्रीलंका, इसे फ्लैग्ड ऑफ किया था सर्वानंदा सोनोवाल ने। इन्होंने नई दिल्ली में नेशनल मिशन कॉन्क्लेव को इनॉग्रेट किया था। इसके अलावा हरित सागर जो ग्रीन पोर्ट गाइडलाइंस है इसे लॉन्च किया सर्वानंदा सोनोवाल ने। सर्वानंदा सोनोवाल जी ने इंटरनेशनल योगा महोत्सव को फ्लैग्ड ऑफ किया था, कहाँ से? डिब्रूगढ़ से। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इनसे रिलेटेड हमें फ्रेंड्स अच्छे से इनको ध्यान रखना है, और अगर आप बार बार पुरानी न्यूज़ को रिवाइज़ करेंगे तो आप अच्छे से उनको कवर कर पाएंगे। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य के पहले अशोक चक्र अवार्डी जिनका नाम क्या है, हवलदार एल बी डिक्रूज, इनका निधन हो गया। तो ये किस राज्य के पहले अशोक चक्र से सम्मानित पर्सन थे? Answer is Kerala state. Ashok Chakra इन्हें कब रिसीव हुआ था? नाइनटीन सिक्सटी टू में, कंट्री के पहले प्रेसिडेंट राजनाथ प्रसाद जी के द्वारा। इसके बाद इनको नाइनटीन सिक्सटी सेवन में शौर्य चक्र से भी सम्मानित, नहीं शायद नाइनटीन सिक्सटी सेवन में इसको शौर्य चक्र जो है वो कहा जाता था। तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, ये नाइनटीन सिक्सटी टू में इन्हें रिसीव हुआ था। एग्जाम में जो है ये ईयर भी आप लोगों से पूछ सकती हैं।
Next question, which state government has launched an integrated water resources action plan two thousand twenty three twenty five under Amrit Jal Kranti? तो अमृत जल क्रांति के तहत एक एकीकृत जल संसाधन कार्य योजना को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो इस कार्य योजना को फ्रेंड्स शुरू किया है हरियाणा गवर्नमेंट ने। तो हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर जी ने ही इसको लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य है कि स्टेट में जो वाटर रिसोर्सेज हैं उनको कंजर्व करना, यानी उनका संरक्षण करना। हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़, चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर और गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। हरियाणा ने जो है देखिए अभी एक कैंपेन शुरू किया था जो कि रेस करेगा अवेयरनेस अबाउट वेस्ट कलेक्शन के बारे में। इसके अलावा हरियाणा सरकार पहली स्टेट पहली पहला स्टेट बना है जहाँ पे जो इलेक्ट Railway नेटवर्क है वो हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रीफाइड हो गया है। नॉर्थ इंडिया का जो पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये हरियाणा के गोरखपुर में जो है इसको सेट किया जा रहा है। इसके अलावा फ्रेंड्स इंटरनेशनल गीता महोत्सव इसे हरियाणा के कुरुक्षेत्र में आयोजन किया गया। हरियाणा की सरकार ने पेट डॉग्स के लिए रजिस्ट्रेशन को मैंडेटरी किया था। वर्ल्ड के लार्जेस्ट जंगल सफारी पार्क इसे कहाँ पे डेवलप किया गया? हरियाणा स्टेट में। अगला question, which state government has advised women to apply for Shakti smart cards to avail the free travel in state run buses? तो किस राज्य सरकार ने महिलाओं को सरकारी बसों में मुफ्त यात्रा का लाभ उठाने के लिए शक्ति स्मार्ट कार्ड के लिए शक्ति स्मार्ट कार्ड के लिए आवेदन करने की सलाह दी? इससे देखिए उनको क्या होगा कि जैसे स्टेट बसेस चलती हैं उसमें उनको फ्री में ट्रैवल करने की मतलब सुविधा मिल जाएगी। और ये किस गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है? Answer is Karnataka. तो जो कर्नाटक में देखिए गवर्नमेंट बसेस चलती हैं, अराउंड फोर्टी लाख वुमेंस जो है डेली उसमें जो है सफ़र करती हैं। तो उसमें ये उम्मीद है कि देखिए इस योजना के तहत दस प्रतिशत की वृद्धि होने की उम्मीद है जो ये फ्री ट्रैवल स्कीम है, क्योंकि उनसे वो क्या कर सकती हैं, बसेस में फ्री ट्रैवल कर सकती हैं। कर्नाटक की बात करते हैं, कैपिटल है बेंगलुरु, चीफ मिनिस्टर हैं सिद्धरमैया, गवर्नर है थावर चंद गहलोत। विरूपाक्ष टेम्पल, गोमतेश्वर टेम्पल ये इंपॉर्टेंट यहाँ के टेम्पल्स हैं। यहाँ का फोक डांस है यक्षगान। इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स की बात करते हैं तो है बांदीपुर, बानेरघट्टा नेशनल पार्क, कुंद्रेमुख, नागरहोल और अंशी नेशनल पार्क। कर्नाटक से बात करते हैं कुछ और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ की, तो अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जो शिवामोगा एयरपोर्ट है इसकी आधारशिला रखी कर्नाटक में। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर के द्वारा लॉन्च किए गए एक सौ आठ नम्मा क्लिनिक्स को बेंगलुरु शहर में। नेक्स्ट फ्रेंड्स, कर्नाटक जो है वो पहला स्टेट बना था जिसने इम्प्लीमेंट किया था, इशू किया N E P twenty twenty को।
कर्नाटक की सरकार ने सांस कैंपेन शुरू किया था। सांस की फुल फॉर्म क्या है? Social awareness and action to neutralise pneumonia. तो इस प्लान को भी कर्नाटक सरकार ने स्टार्ट किया। अगला question, which state government has decided to cancel all traffic challan for private and commercial vehicle owners pending from two thousand seventeen to two thousand twenty-one? दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार इक्कीस तक देखिए जो ट्रैफिक चालान है, देखिए जो भी पेंडिंग पड़े हुए हैं उनके ऑनर्स के लिए जितने भी ट्रैफिक चालान हैं उनको कैंसिल यानी रद्द करने का जो निर्णय लिया है, ये निर्णय लिया है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। सो गवर्नमेंट ने देखिए निर्देश जारी करे हैं कि जो भी पेंडिंग चालान सही चालान उनको मतलब जो भी पेंडिंग चालान है उनको ई चालान पोर्टल से तुरंत रिमूव किया जाए। तो ये जो है वो निर्देश अभी जारी किए गए। यूपी ने देखिए अभी बात करते हैं तो यूपी सरकार ने अभी एक एल्डर लाइन सर्विस को शुरू किया था ताकि जो होमलेस एल्डर्स हैं उनको शेल्टर प्रोवाइड की जा सके। उत्तर प्रदेश पहला स्टेट बना जिसने बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड्स को इशू किया। वर्ल्ड का पहला एशियन किंग जो वल्चर कंजर्वेशन सेंटर है ये यहाँ पे you UP में खोला गया। यूपी की सरकार ने अप्रूव की नई स्पोर्ट्स पॉलिसी को। नेक्स्ट ध्यान रखेंगे, समग्र शिक्षा अभियान को उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू किया था। अभी रिसेंट ही देखिए Nand Baba milk mission scheme शुरू की थी उत्तर प्रदेश की सरकार ने। Next question, which state government has recently launched a new scheme Mukhyamantri Ladli Behna Yojana for women empowerment? Mukhyamantri Ladli Behna Yojana ये किस राज्य सरकार ने शुरू किया? तो इसे शुरू किया है फ्रेंड्स मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने। तो इस स्कीम के तहत महिलाओं को देखिए फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट और उनकी हेल्थ को इम्प्रूव करना, उनकी न्यूट्रिशन स्टेटस को इम्प्रूव करना, साथ ही में फैमिली डिसीजंस में जो उनका रोल है उस उस भूमिका को बढ़ाना, यही जो है इस स्कीम का मेन पर्पस है जिससे इस जिस पर्पस से इस योजना को सरकार ने शुरू किया है। अच्छा, मध्य प्रदेश की बात करते हैं। सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश सरकार ने जो कुछ और स्कीम्स को शुरू किया, जैसे कि यहाँ पे देखिए लाडली बहना स्कीम तो हो गई, C M learn and earn scheme यहाँ पे शुरू हुई, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना, chief minister residential land right scheme, launch pad scheme, Pankh Abhiyan, sickle cell mission, ये सभी ऐसे स्कीम ऐसे मिशन हैं जो स्टार्ट किए मध्य प्रदेश सरकार ने।
अगला क्वेश्चन है, which company has recently launched a new voice chat feature to its A I powered Bing chat on the desktop. किस कंपनी ने देखिए हाल ही में डेस्कटॉप पर अपने ए आई संचालित बिंग चैट के एक नए एक नया जो है एक वॉइस चैट फीचर जो है इसे लॉन्च किया है? तो ये वॉइस चैट फीचर जो है इसे लॉन्च किया है माइक्रोसॉफ्ट ने। ये यूज़र्स को देखिए जो बिंग चैट बॉक्स है उसमें माइक्रोफोन आइकन पर क्लिक करके वो ए आई चैटबॉट से बात करने में उनको हेल्प करेगा। करंटली जो वॉइस चैट फीचर्स हैं वो पांच लैंग्वेज को सपोर्ट करता है, English, Japanese, French, German and Mandarin. Microsoft की स्थापना हुई नाइनटीन सेवेंटी फाइव में। हेडक्वार्टर माइक्रोसॉफ्ट का है वॉशिंगटन में। चेयरमैन सी ई ओ हैं सत्य नडेला और प्रेसिडेंट कौन है? ब्रैड स्मिथ। अगला question, which of the following bank has launched the I am Adyar Adyar is me campaign. I am Adyar Adyar is me जो कैंपेन है इस कैंपेन को शुरू किसने किया? फेडरल बैंक ने। क्या मतलब है इस कैंपेन का? तो इसका उद्देश्य है अडियार के जो लोकल कम्युनिटी है उनका सम्मान और जश्न मनाना, यानी उनको ऑनर करना, सेलिब्रेट करना इसका उद्देश्य है। इस अभियान के लिए फेडरल बैंक की जो अडियार ब्रांच है उसको एक लिविंग म्यूज़ियम में बदल दिया गया है ताकि वहाँ की जो लोकल कम्युनिटी है उनके बारे में चीज़ें जा मतलब बताई जा सकें, उनको ऑनर किया जा सके। इसी उद्देश्य से इस कैंपेन को फेडरल बैंक ने शुरू किया है। फेडरल बैंक की स्थापना तेईस अप्रैल नाइनटीन थर्टी वन को के पी हॉर्मिस ने की। हेडक्वार्टर्स का कोची केरल में है। सी ई ओ का नाम है श्याम श्रीनिवासन। अभी आपको याद होगा कि H D F C bank ने जो है एक नया क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया, नाम क्या दिया इसे? मिलेनिया कैशबैक के लिए। इसके अलावा फ्रेंड्स बैंक ऑफ बड़ौदा ने लॉन्च किया interoperable cardless cash. R B I government ने फाइनेंशियल इंक्लूजन डैशबोर्ड लॉन्च किया और इस डैशबोर्ड को नाम क्या दिया? अंतर्दृष्टि। ठीक है फ्रेंड्स, ये याद रखिएगा। अगला question, who has been appointed as a vice president for finance and chief financial officer at Harvard University. Harvard University में वित्त के उपाध्यक्ष और मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है रितु कालरा को जो है इसके लिए अपॉइंट किया गया है। अच्छा, कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करें फ्रेंड्स तो वर्ल्ड बैंक के अभी प्रेसिडेंट कौन बने? अजय वांगा। फर्स्ट पहली बार देखिए किसी इंडियन ओरिजिन को अपॉइंट किया गया है बर्मिंघम में लॉर्ड मेयर के पद पे, उनका नाम है Chaman Lal. U S ambassador for global women's issue किसे अपॉइंट किया गया? गीता राव गुप्ता को। इसके अलावा बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन में डोमेस्टिक पॉलिसी एडवाइज़र कौन बनी? नीरा टंडन।
अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a chairman of Trans Union CIBIL? Trans Union CIBIL के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है फ्रेंड्स, करेक्ट आंसर हो जाएगा वी अनंत रामन। ये अपॉइंट हुए हैं ट्रांस यूनियन सिबिल में चेयरमैन पद पे। अभी रिसेंट कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करें तो देखिए, यूको बैंक के एम डी सी ई ओ बने अश्विनी कुमार, कर्नाटक बैंक के एम डी सी ई ओ बने श्री कृष्णन हरिहर शर्मा, पेटीएम के पार्ट टाइम चेयरमैन अपॉइंट हुए विजय शेखर, I D B I bank के डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बने जयकुमार एस पिल्लई, पेटीएम के प्रेसिडेंट और सी ई ओ कौन बने? भावेश गुप्ता। अगला question, which football club has become the most valuable football club in Europe after replacing Real Madrid? तो अब रियल मैड्रिड को हटाकर कौन सा फुटबॉल क्लब जो है यूरोप का सबसे मूल्यवान फुटबॉल क्लब बन गया है? तो आंसर है मैनचेस्टर सिटी। मैनचेस्टर सिटी जो है अब यूरोप में सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल जो है फुटबॉल क्लब बन गया। तो आपको इतना ध्यान रखना है क्वेश्चन से। अगला question, who has become the youngest grand slam wheelchair champion two thousand twenty three? सबसे युवा grand slam wheelchair champion कौन बन गए हैं? तो जापान के टोकिटो ओडा ये सब ये बन ये बनी है youngest grand slam wheelchair champion. तो ये सेवनटीन ईयर ओल्ड है और ये विश्व नंबर वन जो है वो चैम्पियंस बनने की भी उम्मीद में है। इसी चीज़ के साथ ही also become the sports youngest grand slam champion. तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं आज के। अब चलिए कब कवर करते हैं स्टैटिक जी के के क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, the Dandi March was undertaken by Gandhi ji to. Dandi March Gandhi ji द्वारा किया गया था। तो डांडी मार्च क्यों किया गया था? Break the salt law. अच्छा, डांडी मार्च की बात करें तो इसे और नाम से भी जानते हैं, जैसे कि इसे सॉल्ट सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है, इसे सॉल्ट मार्च भी कहते हैं या दांडी सत्याग्रह भी कहा जाता है। गांधी जी के द्वारा इसे शुरू किया गया था और ये शुरू कब हुआ था? Twelfth of March nineteen thirty को। पंद्रह दिन तक सॉरी पच्चीस दिन तक ये चला और कब तक चला? Twelfth of April nineteen thirty तक जो है वो डांडी मार्च चला था। तो सॉल्ट लॉ को ब्रेक करने के लिए ही डांडी मार्च को शुरू किया गया था। अगला question, who among the following governor general of India was called the maker maker of modern India? यानी आधुनिक भारत का निर्माता किसे कहा जाता है?
आंसर है लॉर्ड डलहौजी को कहा जाता है maker of modern India. Lord Dalhousie का टाइम पीरियड की बात करें अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन इनका टाइम पीरियड था। तो जब पहली जो रेलवे लाइन कनी थी, कनेक्ट हुई थी इंडिया में बॉम्बे टू थाने, कौन से ईयर में? अठारह सौ तिरेपन में। तो उस टाइम पे गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड डलहौजी। तो ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछ सकते हैं। ऑल्सो लॉर्ड डलहौजी ने पास किया था पोस्ट ऑफिस एक्ट अठारह सौ चौवन, ठीक है, ये भी ध्यान रखेंगे, ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है which one of the following dynasty was ruling at the time of Alexander invasion. तो सिकंदर के आक्रमण के समय निम्नलिखित में से किस राजवंश का शासन था? तो उस टाइम पे शासन था किसका? नंदा डायनेस्टी का। अगला क्वेश्चन है which one of the following is the main culprit in the thinning of ozone layer in the earth atmosphere earth stratosphere. देखिए ओजोन लेयर जो है ना पृथ्वी के समताप मंडल में है, तो उसके पतले होने का या आप कह सकते हैं कि उसके हार्म होने का क्या मुख्य कारण है? तो उसका कारण है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। जो ये गैसेस हैं देखिए ये काफ़ी ज़्यादा जो है ओजोन लेयर को हार्म करती हैं और ओजोन लेयर जो है वो हमें सन से जो यूवी रेज आती हैं उनसे प्रोटेक्ट करती हैं। Next question, the date on which day the day on which day and night is equal are. जिस तिथि को दिन और रात बराबर होते हैं वो कौन सी डेट है? सही आंसर है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च और ट्वेंटी थर्ड सितंबर को जो है वो दिन और रात की अवधि बराबर होती है। अब बात करें इसका रीज़न क्या है। इसका ये रीज़न है जैसे ये हमारी अर्थ है और ये इसके को बीच में डिवाइड करने वाली कौन सी इमेजिनरी लाइन है? इक्वेटर है। तो सन की जो रेज होती हैं वो डायरेक्टली इक्वेटर पर फॉल होती है डायरेक्टली। इस टाइम पे इस पोजीशन पे कोई भी पोल जो है वो सन के तरफ टिल्ट नहीं होता, मतलब झुका हुआ नहीं होता है। जब झुका हुआ नहीं होगा तो सन की रे बिल्कुल डायरेक्टली जो है वो इक्वेटर पे पड़ेंगी, ठीक है। इसलिए जो है वो यहाँ पे दिन और रात की अवधि बिल्कुल इक्वल होती है। और इसी घटना को क्या कहा जाता है, एग्जाम में पूछ लेते हैं, इसे कहते हैं इक्विनॉक्स जो है वो इसे कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है काफ़ी ज़्यादा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। Now time आता है टेस्ट का। आप मुझे इनके आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पहला क्वेश्चन देखिए, Muthamizh Selvi has become the first woman from which state to climb Mount Everest. तो ये किस स्टेट से हैं जिन्होंने अभी हाल ही में माउंट एवरेस्ट क्लाइंब किया? अगला क्वेश्चन, नालंदा बुक का नाम है देखिए, तो who is the author of recently released book जिसका टाइटल क्या है? नालंदा। तो इस बुक के ऑथर का नाम क्या है? इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप जल्दी से हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए फ्रेंड्स। इसी के साथ आज की क्लास हमारी यहाँ पे कंप्लीट होती है। अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
ऐसे ही फ्रेंड्स अच्छे से पढ़ाई करें, देखिए मेहनत करेंगे तो आप ज़रूर एक ना एक दिन सफल होंगे। Thank you so much for watching this video.